हलो एवरिवन, वेलकम टू माई चैनल, आज हम एक बहुत स्पेसल इंडो चाइनीज स्टार बनाएंगे जो की है वेज लॉलिपॉप, यह बहुत क्रिस्पी एंड जूसी होता है, तो चलिए रेस्पी सुरू करते हैं एक बड़े से बोल में हमें डालना है पत्ता गोबी, यह देर कप पत्ता गोबी है, जिसे मैंने ग्रेट कर लिया है एक से दो चमच पत्ता गोबी बचा लेंगे, जिसे बाद में सौस में यूज करेंगे हमें आधा कप गाजर लेना है इससे भी मैंने ग्रेट कर लिया है इसमें से भी एक चमच हम गाजर बचा लेंगे sauce में यूज करेंगे एक बड़ा साइच का प्याज को मैंने finely chopped कर लिया है इसे भी डाल देंगे again हमने थोड़ा सा प्याज बचा लिया है जिसे हम सॉस में यूज करेंगे finely chopped red और green सिम्ला मिर्च लिया है ये तीन बड़े चमच है ये दो चमच मैं यहाँ पर डालूँगी और एक बड़ा चमच मैं बचा लूँगी जिसे सॉस में यूज करूँगी दो बड़ा चमच beans लिया है जिसमें से डेर मैं यहाँ यूज कर रही हूँ और half मैं यूज करूँगी सॉस में अब मैं इसमें half teaspoon नमक डाल रही हूँ आप अपने टेस्ट के according डालें इसे हम mix कर लेंगे सबजी आप अपने पसंद के अनुसार डाले इसे 5 मिनट रस्ट करने देंगे अब हम एक बोल में तीन मीडियम साइज का पोटेटो लेंगे इसे बॉयल करके छिलका निकाल लिया है अब इसे हम mix करेंगे 5 मिनट बाद हम सबजीों को अच्छे से हातों से दबा के इसका पानी निकाल लेंगे नमक डालने की वज़े से ये आसानी से निकल जाएगा इसे हम मैस की हुए आलू में डाल देंगे और ये जो पानी बच गया है इसे फेकिंग ये नहीं इसे हम सॉस बनाने में यूज करेंगे अब हम इसमें मिला देंगे एक बड़ा चमच अद्रक लसन का पेस्ट वन टीस्पून काली मिर्च पॉडर वन टीस्पून का स्मीडी लाल मिर्च पॉडर थोड़े से रेड चिली फ्लेक्स डाल रही हूँ ये ओप्सनल है वन टीस्पून सोया सोस और वन टी स्पून वेनिगर डाल देंगे इसके बाइंडिंग के लिए डालेंगे हम ब्रेट क्रम्स सिंप्ली मैंने चार छोटे वाले ब्रेट को लिया उसे ग्राइंडर में पेस लिया यहां मैं एक तीहाई बचा रही हूँ जुरूत लगेगी फिर डालेंगे अब हम दो टेवली स्पून मैदा डालेंगे अब सारी चीजों को अच्छे से मिक्स करके एक डो तेयार कर लेंगे अगर लगीगा कि डो गीला है तो हम इसमें फिर से ब्रेट क्रम्स एड करेंगे मेरे डो ठीक है तो मैं एड नहीं करूंगी हम लॉली पॉप बना रहे हैं तो पकड़नी के लिए कुछ चाहिए होगा तो मैं यूज कर रही हूँ आइस्क्रीन स्टिक हाथों को अच्छे से ओईल से ग्रीज कर लेंगे लड्डू जितना डो लेंगे उसे गोल करके उसके बीच आइस्क्रीन स्टिक को गुसा देंगे इसे थोड़ा लंबा कर लेंगे ध्यान रखे आइस्क्रीम स्टिक को अंदर तक गुसाइने तो ये तलने टाइम निकल सकता है ऐसे ही हम बाकियों को भी बना लेंगे ये देखिये मैंने सारा लॉलिपॉप बना लिया है आप चाहे तो इसे अभी फ्राइ कर लें या फिर एर टाइड कंटेनर में रखकर इसे स्टोर भी कर सकते हैं 2-3 दिन के लिए मैं इसे अभी ही फ्राइ करने वाली हूँ अब हम लॉलिपॉप के लिए बैटर बना लेते हैं बैटर बनाने के लिए हम 2 टेबली स्पून मैदा लेंगे और 2 टेबली स्पून कॉर्ण फ्लार लेंगे ध्यान रखे मैदा और कॉर्ण फ्लार सेम कॉंटिटी में ले अब इ इसमें थोड़ा थोड़ा करके पानी डालेंगे और एक बैटर त्यार करेंगे इसकी कंसिस्टेंसी ना ज्यादा थिक और ना ही ज्यादा थिन होनी चाहिए एक मीडियम थिन कंसिस्टेंसी का बैटर बना लेंगे कि कंसिस्टेंसी आप देख सकते हैं अब हमें लॉली पॉप को तलना है तो इसके लिए एक कड़ाई में हम तेल गरम करेंगे लॉली पॉप को स्पून की मदद से बैटर से अच्छे से कोट करेंगे सारे साइड जहां पर जॉइंट है वहां पर हमें ध्यान से अच्छे से कोटिंग करनी है अब तेल को चेक कर लेते हैं तेल में थोड़ा सा बैटर डालेंगे अगर यह उपर आ जा रहा है मतलब तेल का टेंपरेचर सही है हम इसमें लॉली पॉप को डाल देंगे इसी तरह से हम बाकी के लॉली पॉप भी डालेंगे दूसरा लॉली पॉप डालने के बाद हम इसे थोड़ा सा चला लेंगे नहीं तो यह एक दूसरे में चिपक जाएगा यह गोल्डेन ब्राउन हो गया है अब हम इसे एक एक करके निकाल लेंगे किचिन टावल के उपर ऐसे ही हम बाकियों को भी तल लेंगे सारा लॉली पॉप तलने के बाद हम स्वास बनाएंगे लॉली पॉप के लिए तो इसके लिए एक पैन में हम तेल गरम करेंगे तेल गरम होते ही हम इसमें एक चमच लसन डाल देंगे finely chop उसी के साथ हम एक चमच अध्रक ढाल देंगे ये भी finely chop किया हुआ है कि इससे high flame पर थर्ती सेकेंड के लिए saute करें गे 30से न के बाद हम इसमें ढाल देंगे प्याद जो हमने बचाया था इसे भी हमें तर्टी सेकिंड के लिए साटे कर लेना है. हाइफ प्लैम पर ही। 30 सेकिंड के बाद हम सारी सबजीओं को डाल देंगे. जो हमने बचाया था. अर इसे एक मिनट के लिए रोस्ट करेंगे। एक मिनिट के बाद हम इसमें डाल देंगे वन टीस्पून रेड चिली सॉस, हाफ टीस्पून सोया सॉस, वन टेबल स्पून टोमैटो केचप, मैं थोड़ा मीठा खाना परचंद करती हूँ, इसलिए मैं मीठा डाल रही हूँ, आप इसे स्किप भी कर सकते हैं सारी चीजों को अच्छे से मिला लेंगे, अब हम इसमें सबजीयों का पानी डाल देंगे, जो हमने बचाया था, और उसी के साथ डाल देंगे वन टीस्पून कस्मीरी लाल मेज पॉर्डर, अच्छा मैं इसमें नमक नहीं डाल रही हूँ, क्योंकि ये सबजीयों के पानी मे अल्रेडी नमक है, सारी चीजों को एक बर मिक्स कर लेंगे अच्छे से, जब इसमें बोईल आ जाएगा तो हम कॉर्ण फ्लोर वाटर डाल देंगे, इसके लिए हम वन टीस्पून कॉर्ण फ्लोर लेंगे, उसमें टू टेवल स्पून वाटर मिलाएंगे, और इसे लॉलिपॉप को अच्छे से कोट करेंगे, आप उतना ही लॉलिपॉप को कोट करें जितना आप उस समय खाने वाले हैं, नहीं तो लॉलिपॉप सॉफ्ट हो जाएगा, हमारा वेज लॉलिपॉप बनकर तेयार है, आप इसे एक बाद जरूर बनाएं, अगर आपको मेरी र और हैं सकतार ü लुप मिरीज समय जरॉप इस एक रहला हैं, आपको मेरी skilledshirt से कोट कारव हैं, आपको ¿Dتي लॉलिप झाले हैं, आपको मेरी रहां है?